ये हमारी सरकार के स्मॉडल पर चलने वाली है, उसका संकेट मात्र है एक दिन की भी तस्वीर देखेगी इस मात्रे में, आज भी कसाईयों के पक्ष में खड़ी होना चाहती है कि कॉंग्रेश, हम तो प्रभूल से कामना करते हैं कि बिपक्ष के लाइट कॉंग्रेश बनी र हैं, उन्होंने कहा इस पर अदालत ने पहले ही फैसला दिया था, लेकिन कुछ लोग मजभी आजादी के नाम पर इस ध्धोनी प्रदूशन को रोकना ही नहीं चाहते हैं, उनके एलान उसे, और इसलिए ये कदम स्वागत योग हैं, उसी तरह मास और अंडों की सब्जनेक विकरी क्यों होनी चाहिए, ये कुई साग भाजी तो नहीं है, कुछ मासाहरियों के लिए किसी प्राणी की हत्या करके उसको आप बाजार में घुमाते घुमेंगे, क्या स सब भी समाज के लिए अच्छा है, कॉंग्रेस त्वारा सीम की निर्णे की विरोत पर भी जैवान सिंग पवया ने निशाना साथा, मैंने सुना है कि मद्धिप्रदेश के पूर्व मुख्य मंतरी हैं कॉंग्रेस के, उन्होंने मार संडे के विक्री लेकर बीजेपी से कहा है कि वो इस तरह की राजिनीती कर रही है, मगर मैं कॉंग्रेसियों को कहना चाहता हूँ, इतनी करारी पराजय के बाद भी विधान सभा में आज भी कसाईयों के पकषमे खड़ी होना चाहते है कि कॉंग्रेसियों मार्स बिकने के पकषमे कॉंग्रेस खड़ी हो रही है, वो कह रहे हैं कि हमको सिख्षा पर ध्यान देना चाहिए अरे पहले दिन ही हमारी सरकार ने मद्यप्रदेश के हर जिले में PM Excellence College खोलने की खोशणा किये और इसलिए हम एक हाथ में विकास का और दूसरे हाथ में अपनी सर्फकती की पता का लेकर चलने वाले लोग हैं महारास्ट के सह प्रभारी और भाजपा के वरिस्ट नेता जैभान सिंग पवया ने ये ध्याद भी साफ कही है कि हमारी सरकार किस मॉडल पर चलने वाली है ये एक दिन के भीतर सिर्फ संकेत मात रही है कॉंग्रेस की सोच ही इस प्रकार की है कि उसे हर फैसले में सामप्रतायकता नजर आने लगती है और उसी के कारण कॉंग्रेस के भाग्य फूटे है फिलाल आपको बता दें कि नए सियम मोहन यादव के फैसले के बाद से ही कई जिलों में इस पर एक्शन भी देखने को मिलने लगा है लाउड स्पीकर पर बैन और खुले में मास बेशने पर भी पूरी तरह से बैन लगा दिया गया है जिसके बाद कई जिलों से एक्शन की तस्वीर हैं सामने आ रही है और उसके बाद ही जैवान सिंग पवैया का ये कहना कि ये सिर्फ संकेत मात्र हैं हमारी सरकार किस मॉडल पर काम करेगी ये आगे देखना होगा